Hey guys, what's up, क्या हाल चाल? This is CA Nikunj Goenka, your tax mentor. And मैं आपको सच बताऊं, आप लोगों का प्यार है, आप लोगों का मैसेजेस है जो मेरे को फोर्स किया है वीडियो बनाने में। CMA Final IDT का, Final IDT का Inter का मैंने रिकॉर्डिंग कर दिया। Final IDT का कल एग्जामिनेशन है न्यू सिलेबस के हिसाब से। Old syllabus का एग्जामिनेशन ओवर हो चुका है। बच्चे रिक्वेस्ट कर रहे हैं कि सर जो पेपर आया है Old Syllabus में CMA Final IDT का, एक बार आप न्यू सिलेबस का एग्जामिनेशन के पहले आप प्लीज़ एक बार हमें डिस्कस करके बता दो, सो that हमें कॉन्फिडेंस आ जाए, हमें पता चल जाएगा किस तरह का पेपर Old Syllabus को मिला, तो न्यू सिलेबस के एग्जामिनेशन के पहले हमको भी कॉन्फिडेंस आ जाए। तो मैं फटाफट देखो, मैं मेरे को टाइम तो मिला नहीं बेटा पेपर देखने का, तो मैंने ज़्यादा सॉल्व नहीं कर पाया, बट जितना पॉसिबल हुआ एमसीक्यूज हुआ, इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो कि एकदम इजी इजी लेवल के क्वेश्चंस थे। पेपर बहुत सेटिस्फैक्टरी था, पेपर बहुत इजी था, इंस्टीट्यूट के मैट से था। अगर आप Old Syllabus के स्टूडेंट होंगे तो आपका ये पेपर डेफिनेटली अच्छा गया होगा, लेकिन न्यू सिलेबस वालों के लिए डेफिनेटली एक कॉन्फिडेंस लेवल बढ़, बढ़ाने वाला ये बात हो जाएगा कि सर अगर हम पहले से अगर Old Syllabus का पेपर क्योंकि हो चुका है, एक बार आपको दिखा दे, एक बार आपके साथ डिस्कस कर ले, तो आपके दिमाग में क्लैरिटी आ जाएगा कि हमको कल का एग्जामिनेशन कैसे देना है। और मैं आपको बता दूं, मेरा ऑलरेडी मैंने एक बूस्टर सेशन आप लोग के लिए ले लिया है, प्लीज़ जाकर चेकआउट कर लेना, जहाँ पे मैंने लिस्ट ऑफ इंपॉर्टेंट टॉपिक्स आप लोग के साथ शेयर कर दिया, Telegram Group में मैंने शेयर कर दिया है। ये सारे चीज़ मैंने Telegram Group में दे दिया कि आपको कौन-कौन से टॉपिक्स जो है कितना कितना घंटा कितना कितना मिनट आपको सारे टॉपिक्स में देना चाहिए। 15 मिनट का रीडिंग टाइम में आप बिल्कुल भी टाइम वेस्ट मत करेगा एमसीक्यूज पढ़ने में, ठीक है। आपको स्ट्रेट अवे जंप करना है डिस्क्रिप्टिव टाइप क्वेश्चन में और ये डिसाइड कर लेना है कि कौन सा क्वेश्चन अटेम्प्ट करना है जो आपको सबसे बेस्ट आता है, और सीक्वेंस वाइज बेस्ट क्वेश्चंस को पहले अटेम्प्ट करिएगा, फिर बेटर, फिर गुड और फिर नॉर्मल और फिर वर्स्ट। इस तरह से आपको अपना सीक्वेंस सजाना है। Mark the questions which you will surely attempt and decide the sequence. Please कोई भी क्वेश्चन को जज मत करना बाय the length. अगर छोटा क्वेश्चन है तो डिफिकल्ट भी हो सकता है, लंबा क्वेश्चन ईजी भी हो सकता है। Try avoiding attempting theoretical question, जितना प्रैक्टिकल क्वेश्चन है सबको फटाफट करने का ट्राई करना। एमसीक्यूज रीड तभी करना उस 15 मिनट में अगर आपके पास समय है तो। 180 मिनट्स का बैटल कैसे करना है सर? 180 मिनट्स का बैटल बेसिकली आपको डिस्क्रिप्टिव क्वेश्चन एमसीक्यूज यहाँ पर आप पहले स्टार्ट कर देना, क्योंकि आपको फर्स्ट 40 मिनट्स में याद रखिएगा, आपको सॉरी 60 मिनट्स में आपको 40 किसी भी तरह से स्कोर करना है बेटा, 40 सिक्योर कर लेना पहला 60 मिनट में, वो तभी हो पाएगा अगर आप एमसीक्यूज ध्यान देना। अगर आप मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस में ध्यान दोगे तभी ये पॉसिबल होगा, वरना ये पॉसिबल बिल्कुल भी नहीं होगा दोस्त। सेकेंड 60 मिनट्स में जो होगा आपको 30 टू 40 मार्क्स जो है वो आपको अटेम्प्ट कर लेना चाहिए। सीक्वेंशियल वाइज आपको जो है आपको यहाँ पे अटेम्प्ट कर लेना चाहिए। और लास्ट में 60 जो आपका मिनट्स रहेगा, जो बैलेंस क्वेश्चंस बचा, और इंश्योर करना 100% आप अटेम्प्ट करके आओ पेपर, कोई भी क्वेश्चन छोड़ना मत। और एक बात का ध्यान रखना, जब आप क्वेश्चन अटेम्प्ट कर रहे हो तो आपको कंप्लीट अटेम्प्ट करना है। Only if you don't know, नहीं आता है तभी। बीच बीच में बच्चे क्या करते हैं, पार्टली अटेम्प्ट कर दिए, थोड़ा बाद बाद में करेंगे, ऐसा नहीं होता है। फिर आप वो बाद में कभी आता नहीं है। अगर आप अटेम्प्ट करने बैठे हो तो पूरा एक बार में करना, बीच बीच में छोड़ मत देना उसको, ठीक है ना। सर एक बार आप मेरे को फाइनल जो इस बार जून, अ, दिसंबर 23 का ओल्ड सिलेबस का पेपर आया था, एक बार हम लोग को आप एक बार उससे क्वेश्चंस प्रैक्टिस करा देंगे क्या, एक बार दिखा देंगे क्या? बिल्कुल बिल्कुल, क्यों नहीं दिखाएँगे, क्यों नहीं दिखाएँगे, बिल्कुल दिखाएँगे सर। देखो MCQ, 1 mark for right choice and 1 mark for justification था MCQ in case of final, ठीक है। तो यहाँ पे चौदह नंबर, 14 मार्क्स आपका जीएसटी में आता है और, अ, कस्टम्स में आपका 6 मार्क्स आता है। 20 मार्क्स का आपका एमसीक्यू रहेगा in case of, uh, in this situation. लेकिन आप लोग का न्यू सिलेबस में आप गाइस सबको पता है 15 एमसीक्यूज रहेगा into 2 marks each, 30 marks का। तो यहाँ पे भी आपको एक मार्क जस्टिफिकेशन के लिए और एक मार्क राइट चॉइस के लिए I think होना चाहिए। स्टार्ट करते हैं पहला क्वेश्चन से। ये एग्जेम्पशन से क्वेश्चन आया था। वाईयूआई फाउंडेशन चैरिटेबल ट्रस्ट है, रजिस्टर्ड इनकम टैक्स एक्ट में, ओन एंड मैनेज करता है newly constructed Dharamshala Devi Bhavan in the precincts of a temple in Dwarka. तो रेंटिंग ऑफ रिलीजियस प्लेसेस ये सर्विस का नाम है। धर्मशाला के पास 50 रूम है, एक ह्यूज पार्टी लॉन एंड अदर एमेनिटीज है। They have received the following amount. आपसे टैक्सेबल सप्लाई पूछा है। तो गाइस याद होगा रूम भी रेंट कर सकते हैं, क-, कम्युनिटी हॉल्स भी रेंट कर सकते हैं और शॉप्स भी रेंट कर सकते हैं। तो यहाँ पे अगर आप रूम रेंट कर रहे हो, रूम का रेंट 1000 और मोर पर डे था तो वो टैक्सेबल हो गया था, ठीक है। नाइन, नाइन नाइनटी नाइन तक एग्जेम्प्ट होता था, तो 25 लाख टैक्सेबल हो जाएगा। 9 लाख रेंट मिला from renting of party lawns for marriage and social functions, ठीक है। सोशल फंक्शंस के लिए बेसिकली आप जो अपना रेंट ले रहे हो उस पर 10,000 पर डे और मोर होगा तब वो टैक्सेबल होगा, बट ये 9,000 पर डे था तो ये एग्जेम्प्ट हो जाएगा। डोनेशंस आपको 20 लाख का मिला, इसमें जो क्विड प्रो क्यू है मतलब आपको समथिंग इन रिटर्न मिल रहा है तो वो टैक्सेबल होगा। जैसे कि अपने एक सर्कुलर पढ़े थे सीबीआईसी का, अगर कोई एडवर्टाइजिंग हो रहा है तो वो टैक्सेबल होगा। इसमें लिख दिया है this includes donation, one donation of 15 lakh received with specific direction to advertise the business activity of the donor, तो ये भी टैक्सेबल हो जाएगा। तो 25 लाख प्लस 15 लाख that is 40 lakh जो है ये आपका टैक्सेबल सप्लाई हो जाएगा। तो 20 लाख और 25 लाख और sorry 25 plus 15 this is 40 lakhs. 40 lakhs आपका क्या हो जाएगा, टैक्सेबल वैल्यू हो जाएगा दोस्त। नेक्स्ट पार्ट में आते हैं, Sanjay registered taxable person pays 28,320 rupees for purchase of a capital goods. Capital goods खरीदा हमने 24,000 का, जिसपे 18% जीएसटी लगा, 4,320। I have to be very quick because मेरे लिए आपका टाइम ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। मैं लास्ट मिनट में करने जा रहा हूँ क्योंकि आप लोग का रिक्वेस्ट आया बोल के मैं फाइनल आईडीटी का पेपर सॉल्व करवा रहा हूँ, जो कि ओल्ड सिलेबस का आया था न्यू सिलेबस के पहले। These capital goods are eligible for ITC. ये कैपिटल गुड्स पे आईटीसी मिलेगा, ठीक है। संजय प्रोपराइटर है मैन्युफैक्चरिंग फर्म का, इंटाइटल्ड टू क्लेम डेप्रीसिएशन, वो डेप्रीसिएशन क्लेम करना चाहता है। His accountant thinks of the following entries, उसका अकाउंटेंट है, ये चार एंट्री सोच रहा है। Uh, uh, he capitalizes the goods at 24,000. Capitalize किया मतलब कॉस्ट कितना मानेगा 24,000 and claim depreciation on the same. For GST purposes he can claim ITC of twenty, uh, four thousand three twenty. बिल्कुल करेक्ट है, वो कॉस्ट जो है उसको टैक्स का पार्ट को कॉस्ट में नहीं माना, इनपुट टैक्स क्रेडिट वो अलग से क्लेम कर लिया, ये कर सकता है। He capitalizes 24,000 claims depreciation, he cannot claim, ये रॉन्ग है sir. He capitalizes goods at 28,320 and claims depreciation for GST, he can claim ITC, ये नहीं कर सकता। He capitalizes at 28,320 and claims depreciation, ठीक है, for GST he cannot claim, yes. 1 and 4 ये दोनों में से वो कुछ भी कर सकता है, तो करेक्ट आंसर क्या है 1 4। तो देख रहे हैं किस तरह से आपसे क्वेश्चन पूछा गया। Which of the following transactions does not qualify as supply, इसमें से कौन सा ट्रांजैक्शन है जो सप्लाई नहीं माना जाएगा? Disposal of car without consideration and supplier has not claimed ITC. Schedule 1 में बोलता है अगर आप परमानेंट ट्रांसफर करते हो बिजनेस एसेट्स का जहाँ पे आईटीसी अवेल है विदाउट कंसिडरेशन तो ही वो सप्लाई माना जाएगा, बट यहाँ पे अपने आईटीसी क्लेम नहीं किया है तो सप्लाई नहीं माना जाएगा। बाद बाकी एक बार चेक कर लो, principal supply make supplies to his agent who is also registered under GST and is situated in the same state and invoice is issued by the agent in his name, तो डेफिनेटली ये सप्लाई माना जाएगा, तो ये करेक्ट आंसर नहीं हो सकता। Head office make supply of services to his own branch outside the state, distinct person है तो ये सप्लाई नहीं है, ये सप्लाई माना जाएगा। Person import services without consideration for the purpose of his business from his elder son living outside India, ये भी दोस्त सप्लाई माना जाएगा। एल्डर सन है, रिलेटेड पार्टी है, विदाउट कंसिडरेशन है, शेड्यूल 1 है, तो ये भी सप्लाई माना जाएगा। तो correct answer is option number A. आपको रीजन के साथ देना पड़ेगा कि ये आपको शेड्यूल 1 पैरा नंबर 1 के हिसाब से सप्लाई नहीं है। इंटरनेशनल ट्रेड, ये सर्कुलर है इसके ऊपर। International trade exhibition going to be held in USA in the next month. ADF export house want to participate in, export company है उसको पार्टिसिपेट करना है फॉरेन एग्जीबिशन में। It intends to send 1500 units of taxable goods to art work. क्या होगा, सीबीआईसी का एक सर्कुलर था, जब तक आर्ट वर्क बिक नहीं जाता जब तक सप्लाई नहीं माना जाएगा। Only activity of sending is not a supply because there is no consideration. When I am sending the artwork to USA, there is no consideration and hence the activity of sending is not a supply. ये सीबीआईसी का सर्कुलर था। अगर आप अपना जेन्युइनली ठीक से पढ़े हो आईडीटी का तो आपको कोई रोक नहीं सकता कल एग्जेम्पशन मिनिमम लाने में। Time limit for issuance of show cause, ये जबरदस्त सवाल था, जबरदस्त सवाल था, मतलब जबरदस्त, एक बार के लिए तो मेरे को भी सोचने में मजबूर कर दिया। Time limit for issuance of show cause notice in case of any amount collected as tax but not paid to the government. अरे बच्चे के दिमाग में 73 74 आता है, अरे भैया 73 74 तब होता है जब तुमने, तुमको जीएसटी कलेक्ट करना था, तुमने कलेक्ट नहीं किया। यहां पर क्या है, कलेक्ट कर लिया बट गवर्नमेंट को पे नहीं किया, तो ये तो 76 में आ जाएगा। और 76 में तो गवर्नमेंट तुमको कोई टाइम लिमिट ही नहीं दिया है, गवर्नमेंट तुमको ऑर्डर का टाइम लिमिट दिया है 1 ईयर के अंदर में जब से नोटिस इशू किया है, बट नोटिस का कोई टाइम लिमिट नहीं है, जब भी चाहे सरकार आपको नोटिस इशू कर सकती है। तो इसका करेक्ट आंसर था नो टाइम लिमिट प्रिस्क्राइब। 73 74 का टाइम लिमिट प्रिस्क्राइब्ड है, बट टैक्स कलेक्ट हुआ है, पे नहीं हुआ है, इस केस में अगर आपको शो कॉज नोटिस मिल रहा है तो इसका कोई टाइम लिमिट प्रिस्क्राइब नहीं किया गया है। For the year 17-18, due date of filing of annual return was 31st December 2018 under CGST Act. The books and records of 17-18 must be maintained till 17-18 का जो books of accounts and records आप मेंटेन करेंगे 72 मंथ्स तक करना पड़ेगा, यानी 6 साल। 31st दिसंबर 18 से 6 साल कैलकुलेट करो, 31st December 24। If a person opting for composition scheme is liable to be registered on 1st October को रजिस्ट्रेशन लायबिलिटी था, अप्लाई किया 17 November, not within 30 days किया एंड रजिस्ट्रेशन ग्रांट हुआ 20th नवंबर को, तो the effective date will be 20th November because the registration application was not made within 30 days. ठीक है, तो ये एट सेवन ऑब्जेक्टिव्स आपका यहाँ पर खत्म हो गया। एक बार मैं आपको कस्टम्स का जो ऑब्जेक्टिव है वो आपको दिखा देता हूँ। तो 7 14 प्लस 6 20 मार्क्स आपका you secure हो गया सर। क्वेश्चन नंबर 8 कंपलसरी है and answer any two from the rest of the section. तो क्वेश्चन 8 में देखो 3 एमसीक्यू आया, 3 इंटू 2 6, ठीक है, 3 इंटू 2 6। देखो एकदम simple question, calculate the CIF value of imported goods under customs act in the following case. आपको सीआईएफ वैल्यू पूछा है, एफओबी प्लस इंश्योरेंस आपको दे दिए, तो मैथ सिंपल मैथ्स था सर, आपको एफओबी प्लस इंश्योरेंस दिया थाउजेंड डॉलर, यहाँ पे इंश्योरेंस दे दिया अलग से, तो बेटा अगर आपको इंश्योरेंस अलग से दे दिया तो आप सब्ट्रैक्ट करके इक्वेशन मेथड लगा के एफओबी निकाल दीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। तो एफओबी कितना होगा सर, एफओबी होगा मेरा thousand minus twenty, correct, that is nine eighty. Nine eighty मेरा, क्योंकि नाइन एट्टी, क्योंकि आप इंश्योरेंस दे दिया है, अगर आपको इंश्योरेंस दे दिया है और एफओबी प्लस इंश्योरेंस दिया तो आप एफओबी निकाल लो, एफओबी कितना होगा 980, इसमें इंश्योरेंस ऐड कर दो कितना 20, और आपको पता है सी फ्रेट दिया हुआ नहीं, तो सी फ्रेट नहीं दिया तो 20% किसका निकालेंगे 980 का, तो 980 का जो मेरा सी फ्रेट अगर है नहीं दिया असर्टेनेबल है तो 196 कर देंगे, 20% ऑफ 980, तो 980 प्लस 196 और 20 रुपीज टोटल करेंगे तो कितना आ रहा है 1196। तो करेक्ट आंसर क्या होगा, option number C, this is my correct answer. New syllabus में ये एप्लीकेबल नहीं है, administrative concepts in customs for filing appeal before commissioner appeals, ये न्यू सिलेबस में नहीं है, जस्ट फॉर your students जो कि ओल्ड सिलेबस वाले अगर देख रहे होंगे उनके लिए मैं डिस्कस कर रहा हूँ। Amount of pre deposit required under customs act, अगर आप कमिश्नर अपील में अपील फाइल कर रहे हो तो कितना प्री डिपॉजिट चाहिए होता है, तो ये 7.5% of the demand subject to 10 crore, ठीक है। अगर अपने कमिश्नर अपील को अपील कर रहे हैं तो मैक्सिमम 7.5% डिमांड आपको देना पड़ेगा। ये बच्चों ने पूछा सर आउट ऑफ सिलेबस आ गया, कैसे आउट ऑफ सिलेबस आ गया गाइस? जीरो भी एक नंबर होता है, एंटी डंपिंग ड्यूटी एसईजेड के ऊपर एग्जेम्प्ट होता है, एसईजेड को एंटी डंपिंग ड्यूटी नहीं पे करना होता। ये जून 2018 का CMA Final का क्वेश्चन आया था। तो anti dumping duty payable by SEZ in respect of import is actually zero. बच्चे बोले सर परसेंटेज पूछ लिया आउट ऑफ सिलेबस, अरे का आउट ऑफ सिलेबस, कोई आउट ऑफ सिलेबस नहीं है, ठीक है। तो ये था अपना एमसीक्यू जो मैंने आपके साथ डिस्कस कर लिया, ठीक है। नेक्स्ट आओ बेटा, फटाफट आओ। क्वेश्चन नंबर 2 आ गया था कॉम्पोजिशन स्कीम से। कॉम्पोजिशन स्कीम से कैसा क्वेश्चन है देखो, PQR electronics a registered dealer supplying all types of home appliances, ठीक है, होम अप्लायंसेस कर रहा है supply within the state of Tamil Nadu, ठीक है, तमिलनाडु में कर रहा है। Aggregate turnover in the preceding year by the way of supply appliances was 128 lakh, well within the limit है, 1 करोड़ 50 लाख से नीचे है, okay. From the current financial year क्या हुआ, the firm also expects to provide repair and maintenance service of such appliances. Oh, यानी फर्म अब सर्विस भी देना चाह रहा है, रिपेयर सर्विस भी देना चाह रहा है, एंड द एक्सपेक्टेड टर्नओवर मतलब करंट ईयर का टर्नओवर हो सकता है 5.25 लाख। तो कोई बात नहीं है boss, 10% of the previous year turnover तक तो अलाउड है, तो 10% ऑफ प्रीवियस ईयर कितना हुआ 12.8 लाख, तो 12.8 लाख तक का तुम मार्जिनल सर्विस दे सकता है along with supply of goods, बिल्कुल सही। तो 5.25 लाख तो आपका अलाउड मतलब जो है well within the permissible limit है। लेकिन इसके बाद क्या लिखा है, up to the previous year the firm was buying goods only within the state. पिछले साल तक फर्म खाली अपने ही स्टेट में बाई करता था, but in the current year the firm is expected to buy goods from outside the state. कोई गल नहीं है दोस्त, कोई गल नहीं है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। There is no restriction on purchase of goods from other state, there is only restriction on interstate outward supply. ये सब लिखना पड़ेगा अपने को, 7 नंबर का क्वेश्चन ऐसे नहीं है। Reference to this, examine whether they can offer commission scheme. बिल्कुल yes, you have to write all the provisions under section 10(1, 10(2). They can definitely opt for composition scheme. 10(2 यहाँ पे applicable नहीं होगा सर। बी बहुत ही सिंपल क्वेश्चन था, आया था टाइम ऑफ सप्लाई से। TDR Limited registered under GST laws at Rajasthan has received, received यानी ये रेसिपिएंट है, रजिस्टर्ड है, some taxable services जो कि कवर्ड है रिवर्स चार्ज में। ओके, रिवर्स चार्ज में कवर्ड है जो राजीव कुमार ऑफ गुजरात से इन्होंने सर्विस रिसीव किया है। आपसे पूछा time of supply and would your answer will change if this is this. तो टाइम ऑफ सप्लाई आरसीएम है 9-3 है, तो यहाँ पे सेक्शन 13 लगेगा, सब सेक्शन 3 लगेगा सर्विसेज का आरसीएम। तो यहाँ पे क्या था, एक पेमेंट डेट देखते थे और एक invoice date plus sixty first day देखते थे। पेमेंट डेट ऑब्वियसली सब टीडीआर टीडीआर का चेक करना आपको। सर्विस डेट से हमें कोई मतलब नहीं है। इनवॉइस राजीव कुमार ने कब सप्लाई किया वहां से सिक्सटी फर्स्ट डे देख लो बेटा, 9 जुलाई से सिक्सटी फर्स्ट देख लो, करीब करीब आपका सितंबर महीना आएगा। और payment recorded in the books of TDR, payment debited in the bank account of TDR, ये दोनों का डेट which ever is earlier, ये दोनों का डेट which ever is earlier जो है ये आपका क्या हो जाएगा, पेमेंट डेट हो जाएगा। तो पेमेंट आपने अपने बुक्स में कब रिकॉर्ड किया, पेमेंट डेबिट कब हुआ, तो ये which ever is earlier TDR के बुक्स में ये होगा एट्थ अगस्त। तो एट्थ अगस्त और इसका sixty first day definitely eighth August ही इसका आंसर आने वाला है, ये मेरे लिए काम का नहीं है। Would your answer in one be different if services is supplied on this? Sir मेरे को इनवॉइस डेट से सिक्सटी फर्स्ट डे देखना होता है, तो मेरे लिए कोई आंसर सेम ही रहेगा, आंसर बदलेगा नहीं दोस्त। क्वेश्चन 3 है सिंपल, मतलब गाइस मेरे को लग रहा है इन्होंने खाली इंटर लेवल का ज्यादा क्वेश्चन दिया इस बार, तो पेपर इजी आया, थ्योरेटिकल क्वेश्चंस कम आया इस बार। Whether supplier is liable to get registered under GST law in the independent cases. Arun of Mumbai is exclusively engaged in interstate, बहुत काम का चीज है interstate, but वो भी supply of services. His aggregate turnover reached to 15 lakh. आपको याद होगा exemption दिया हुआ है, in case I am supplying interstate supply of services, if my aggregate turnover does not exceed 20 lakhs, I am not liable to take registration in GST, even though, though I am making interstate supply, there is an exemption to it.
Vikram of Tamil Nadu is engaged in intra-state supply of exempt service and taxable services covered under reverse charge mechanism. Oh my God, the moment he is paying any tax under reverse charge, तो section 24 के हिसाब से he is compulsory liable to take registration. In that situation हम इसका turnover check नहीं करेंगे दोस्त, ठीक है। Next, Kamal has cleared. अभी बेटा ट्रांजिशन प्रोविजन से आया था, बहुत इजी क्वेश्चन आया था, बहुत सिंपल क्वेश्चन आया था, खुद से एक बार आप ट्राई करिएगा, ठीक है। ट्रांजिशनल प्रोविजन प्लीज अच्छे से करके जाना, आपके एग्जामिनेशन में पूछा जाता है, पता नहीं क्यों इंस्टीट्यूट को इस चैप्टर से क्यों इतना प्यार है, अभी भी ट्रांजिशन प्रोविजन से पूछा जा रहा है, प्लीज आप इसको एक बार करके जाना अपने मैट से, ठीक है ना। नेक्स्ट देखो, ये पेनल्टी से क्वेश्चन पूछा गया, इन केस अगर आपका कन्वेंस सीज हो जाता है, कन्वेंस इन ट्रांजिट अगर सीज हो जाता है and in that situation owner of the goods does not come forward for paying penalty, तो कितनी पेनल्टी लगेगी? तो you are required to determine the penalty payable under this. तो यहाँ पे आपको याद होगा इसमें अमेंडमेंट आया था 200% ऑफ the tax और 50% of the value of the goods whichever is higher, आपको पेनल्टी पे करना पड़ेगा if you do not come forward. उसके बाद क्या लिखा है, सूटेबल कोर्स बताओ if he intends to get the truck released, उसको पेमेंट करना पड़ेगा ये सब चीज अगर वो नहीं कर पाता है, मतलब रिलीज कराना है तो उसको ये करना पड़ेगा। तो ये पेनल्टी से प्रोविजन पूछा गया था, डिटेंशन सर्च सीजर वाला कन्वेंस इन ट्रांजिट से। प्लेस ऑफ सप्लाई निकालने पूछा है, ये दो सवाल एकदम सिंपल है। बेटर इवेंट्स एक इवेंट मैनेजमेंट कंपनी है मुंबई का, ऑर्गेनाइज करता है two business promotion events for Pranav enterprise registered in Ahmedabad. Event management services if supply to a registered person, तो रजिस्टर्ड पर्सन का लोकेशन जो अहमदाबाद है that will be considered to be the place of supply, फिर चाहे वो इवेंट कहीं पे भी हो। Butter cup planners Jodhpur Rajasthan is hired by Javeed, unregistered person है जो केरला में, ध्यान से हायर्ड बाय जावेद, तो रेसिपिएंट रजिस्टर्ड नहीं है बट प्लानर जो है वो रजिस्टर्ड है to plan and organise his son's wedding at Mumbai. तो सर वेडिंग प्लेस किधर है? महाराष्ट्र में, तो Maharashtra will be considered to be the place of supply. Will your answer be different if the wedding is to take place in Singapore? Obviously if the event is outside India then the recipient का location that is play Kerala will be considered to be the place of supply. ये क्वेश्चन बेटा आया था कहां से, मैं आपको बताता हूं, ये केस लॉ से क्वेश्चन आया था, याद है आपको, टॉलरेट है non performance of a contract वाला, वो एक बार आप प्लीज गो थ्रू कर लीजिएगा। स्पेशल ऑडिट से, ऑडिट, असेसमेंट ऑडिट से क्वेश्चन आपके एग्जाम में आएगा, कोई भी या तो असेसमेंट से आ जाएगा या तो ऑडिट से आ जाएगा। स्पेशल ऑडिट हो गया, जनरल ऑडिट हो गया, आपको एक स्पेशल ऑडिट के बारे में शॉर्ट नोट लिखना था। This was a master blaster question. ये क्वेश्चन पढ़ के लगा अरे भाई जबरदस्त है, वो भी इंस्टीट्यूट के मैट से लगभग था, बहुत सारा चीज जिन्होंने अपना खुद से भी इंट्रोड्यूस किया। अगर आप कॉस्ट अकाउंटिंग स्टैंडर्ड 4 पढ़ के रखें तो आपको ये चीज पता होना चाहिए। याद होगा रूल 30 में 110% of the cost of production will be considered to be your वैल्यू ऑफ सप्लाई। तो यहाँ ही से कुछ क्वेश्चन पूछ लिया गया, from the following information of Vandana, manufacturer of taxable goods calculate the value as per rule 30 for the purpose of GST assuming there is no opening and closing inventory. तो गाइस वर्किंग नोट आंसर का फन पार्ट बनेगा और आपको यहाँ पर रूल 30 के हिसाब से क्या निकालना था, वैल्यू निकालना था। तो आपको 110% निकालना है सीओपी का। तो पहले आप कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन निकाल लो। प्रोडक्शन क्यों, क्योंकि ये मैन्युफैक्चरर है। क्या क्या इंक्लूड होगा वो डिस्कस करते हैं पहले। Direct material cost inclusive of IGST 18%, तो 59,000 में आप डिवाइड बाय 118 करके इंटू 100 करेंगे तो आ जाएगा आपका 50,000, ये इंक्लूड होगा। Direct salary cost including HRA 14,000, 34,000, तो ये जो है ये आपका इंक्लूड हो जाएगा। कंज्यूमेबल स्टोर्स इंक्लूड हो जाएगा, डेप्रीसिएशन इंक्लूड हो जाएगा, क्वालिटी कंट्रोल कॉस्ट इंक्लूड हो जाएगा, आर एन डी कॉस्ट भी इंक्लूड हो जाएगा, एडमिनिस्ट्रेटिव कॉस्ट प्रोडक्शन रिलेटेड भी इंक्लूड हो जाएगा, प्रोजेक्ट मैनेजमेंट वाला इंक्लूड नहीं होगा, इंटरेस्ट फाइनेंशियल चार्ज इंक्लूड नहीं होगा, cost incurred due to breakdown of machinery. अब अपने इसमें अजम्पशन कर सकते हैं अबनॉर्मल की नॉर्मल, हम अज्यूम कर रहे हैं अगर ये अबनॉर्मल कॉस्ट है तो ये आपके प्रोडक्शन कॉस्ट में इंक्लूड नहीं होगा। Amortized cost of molds and tools received free of cost from the recipient of the goods, obviously आपको अपने कॉस्ट में इसको ऐड करना पड़ेगा। सेलिंग एंड डिस्ट्रीब्यूशन कॉस्ट आपके प्रोडक्शन कॉस्ट में ऐड नहीं होगा, एंड स्क्रैप वैल्यू रियलाइज्ड आप प्रोडक्शन कॉस्ट से माइनस कर देंगे। तो ये सब कुछ प्लस माइनस करने के बाद जो आपका नेट कॉस्ट आएगा उस पर आप 110% अप्लाई करेंगे और वो आपका वैल्यू सप्लाई आएगा। वेरी वेरी गुड क्वेश्चन, मतलब इसको देख के लगा कि भाई हाँ कुछ तो दम है, कुछ तो दम है, जबरदस्त क्वेश्चन था। अब इसमें स्टेप मार्किंग मिलने का पूरा चांसेस है, आप अगर कुछ एक दो पार्ट में अगर एरर कर दिए होंगे तो कोई बात नहीं, आपको कुछ ना कुछ स्टेप मार्किंग मिल जाएगा, डोंट वरी एट ऑल। ये बेटा मैंने आपको बहुत बार, मैंने आपको आज आ, उसमें भी बताया था, प्रोविजनल असेसमेंट से क्वेश्चन आया था, यहां से आप एग्जाम में एक्सपेक्ट कर सकते हो, आपके एग्जाम में भी पूछा जाएगा प्रोविजनल असेसमेंट, ठीक है। नेक्स्ट ये देखिए, यहाँ बहुत सिंपल सवाल था, ये बहुत सिंपल सवाल था, आपसे पूछा था कि टैक्स कितना पे करना फॉरवर्ड चार्ज में, रिवर्स चार्ज में, आईटीसी कितना और नेट टैक्स लायबिलिटी कितना है, एक एक करके आते हैं। एक कंपनी है एसडी के कंपनी बेंगलुरु का है, मैन्युफैक्चरिंग करता है, रजिस्टर्ड सप्लायर है हैवी मशीन्स का, मशीन सप्लाई करता है। Same company also supplies following goods and services for construction of buildings, buildings के लिए जो कुछ गुड्स एंड सर्विसेज दरकार है उसको भी सप्लाई करता है। क्या करता है? Excavators for required period at per hour rate, excavator supply करता है और मैन पावर सप्लाई करता है for operation of this excavators. कुछ याद आ रहा है, ये दोनों कॉम्पोजिट सप्लाई है दोस्त, एंड जिसमें प्रिंसिपल सप्लाई क्या है, एक्सकवेटर सप्लाई करना। तो एक्सकवेटर्स का जो जीएसटी रेट होगा जो यहाँ दिया हुआ है 12%, वही चीज आपको पूरे वैल्यू में चार्ज करना पड़ेगा, ठीक है। मशीन पे तो आप 5% जीएसटी चार्ज कर ही देंगे। Hiring receipt of excavators and service charges जो है इस पे आपको कंसोलिडेटेड 12% जो है कॉम्पोजिट सप्लाई का वर्किंग नोट लिखकर आप इसका आंसर लिखेंगे, क्योंकि सर एक्सकवेटर्स चलाने के लिए जो सर्विस चार्ज आप चार्ज कर रहे हो फॉर मैन पावर सप्लाई, वो भी आपका कॉम्पोजिट सप्लाई प्रिंसिपल सप्लाई जो है एक्सकवेटर्स है और ये एंसिलरी सप्लाई है, समझ गए। तो वन लाख सेवेंटी पे आप 12% जीएसटी लगा देंगे। अब आया details of GST paid on inward supply. अब अपने बात करते हैं आईटीसी का।
परचेज ऑफ कार, ये कौन, ये क्या मैन्युफैक्चर कर रहा है, ध्यान देना, हैवी मशीन्स का। Car used by director for personal business meeting only, तो इसका क्रेडिट आपको नहीं मिलेगा, ब्लॉक क्रेडिट है। Raw material for which invoice received and GST paid for full amount but only 76% material is received, तो अगेन यहाँ पे क्रेडिट नहीं मिलेगा because 100% material is not received. Health insurance of factory employee as per policy of the company, it is not a statutory obligation, it is a company policy, it is not a statute, तो अगेन इसकी भी क्रेडिट आपको नहीं मिलेगी। और works contract service used for installation of machinery, yes it is not blocked because it is ultimately used for construction of, uh, basically, uh, plant and machinery, तो डेफिनेटली आपको इसका क्रेडिट मिल जाएगा। तो आपको खाली इसी का क्रेडिट मिलेगा, बाद बाकी क्रेडिट नहीं मिलेगा। अदर इनपुट सर्विसेज का डिटेल्स आपको दिया है, ध्यान से देखना। Rent of one office building paid to state government, कुछ याद आ रहा है, गवर्नमेंट से आपने renting of immovable property services लिया 1,30,000 का, टैक्सेबल है 9%, uh, CGST, 9% SGST और, uh, SGST है। तो आप कौन हो, आप रजिस्टर्ड हो। अगर आप गवर्नमेंट से रेंटिंग ऑफ इमूवेबल प्रॉपर्टी का सर्विस ले रहे हो तो यहाँ पे याद होगा आरसीएम लगता है, ठीक है। तो यस सर, आपका यहाँ पे क्या लग जाएगा, आरसीएम लग जाएगा दोस्त, ठीक है। यहाँ पे आपका आरसीएम लग जाएगा, तो ये रिवर्स चार्ज में टैक्सेबल हो जाएगा दोस्त, ठीक है। इस पे आप 18% जो है जीएसटी अप्लाई कर देंगे, इस पे आप 18% जीएसटी अप्लाई कर देंगे, ठीक है ना। Paid 1,50,000, uh, to for transportation of goods by road to local GTA which opts to pay CGST। अच्छा, अगर ये ऑप्ट कर लिया तो इस पे आरसीएम नहीं लगेगा, ध्यान रखिएगा, ठीक है। ये ऑप्ट कर लिया तो इसमें आरसीएम नहीं लगेगा, आपको इसी का 12% जो है आपको इसका इनपुट क्लेम करना पड़ेगा। तो यहाँ पे देखो पूछा है ना, tax to be paid under RCM, तो खाली आपको यही वाला जो टैक्स है वो आरसीएम में पे करना पड़ेगा। बाद बाकी आपको ये वाला टैक्स और ये वाला टैक्स जो है वो आप क्रेडिट क्लेम कर लेंगे, प्लस ध्यान से जो ये वाला आरसीएम का जो आप टैक्स पे कर रहे हैं वो भी आप क्रेडिट क्लेम कर लेंगे। तो तीन क्रेडिट आप क्लेम करेंगे, वर्क्स कॉन्ट्रैक्ट सर्विस का, आरसीएम का और ये जीटीए वाला जो आप फॉरवर्ड चार्ज में आपका चार्ज हुआ है उसका आप क्रेडिट क्लेम करेंगे। रिवर्स चार्ज में आपने खाली एक जो गवर्नमेंट सर्विसेज आपने लिया है वो आपको रिवर्स चार्ज में टैक्स देना, बाद बाकी आप नेट टैक्स लायबिलिटी खुद से एक बार निकाल लीजिएगा। Differentiate between annual return and final return. Who is required to furnish annual return? Every registered person, ठीक है, every registered person who is basically supplying goods and services is required to file annual return. आपको याद होगा इसमें 2 करोड़ का एक एनुअल टर्नओवर का एग्जेम्पशन लिमिट है। फाइनल रिटर्न कौन फाइल करेगा? Every registered person who has applied for cancellation of registration needs to file this final return. What is the time limit? Annual return का टाइम लिमिट है 31 December of the next financial year and final return का टाइम लिमिट है 3 months from the date of cancellation और ऑर्डर whichever is later. ठीक है sir. What is the prescribe form? Annual return का फॉर्म है GSTR 9 और फाइनल रिटर्न का फॉर्म है GSTR 10। ये बिल्कुल भी फाइनल लेवल का क्वेश्चन तो मेरे को नहीं लगता। अरे बॉस, 7 सर्विसेज जबरदस्त, जो आर्टिकलशिप की है, बढ़िया से इंटर्नशिप की है, उनको ये पता होगा सर।
सेवन सर्विसेज बताओ जो जीएसटी पोर्टल में अवेलेबल है। आप खुद सोचो ना भाई, आप रजिस्ट्रेशन जीएसटी पोर्टल के थ्रू कर सकते हो, आप चालान जो है जीएसटी पोर्टल के थ्रू क्रिएट कर सकते हो, आप रिटर्न जो है जीएसटी पोर्टल के थ्रू फाइल कर सकते हो, आप अमेंडमेंट कर सकते हो जीएसटी रजिस्ट्रेशन अगर आपको करना है तो आप अमेंडमेंट कर फाइल कर सकते हो रजिस्ट्रेशन के थ्रू, आप लेजर्स को व्यू कर सकते हो, अ, जीएसटी का जो है, जो आप लेजर्स है उसको आप व्यू कर सकते हो। अच्छा, आप जो है अपना, अ, रिटर्न फाइल कर सकते हो, ठीक है, आप अपना रिटर्न फाइल कर सकते हो, आप लेजर्स को व्यू कर सकते हो, ठीक है, आप GSTR two A two B का रिकंसिलेशन कर सकते हो। There are various services which you can do, uh, uh, which you can basically go for it on the GST portal. ये बेसिकली आपका प्रैक्टिकल नॉलेज टेस्ट करने के लिए पूछा गया था, ठीक है। कस्टम्स आपको मैंने करवा दिया गाइज, ये डिट्टो डिट्टो जो क्वेश्चन है ना कस्टम्स का, ये वाला जो क्वेश्चन में अभी, अ, है पूरा इंटरमीडिएट से लिया गया है, ये भीष्म वाला भी पूरा इंटरमीडिएट से लिया गया है, ये भी इंटरमीडिएट से लिया गया है, ये सब आप एक बार गो थ्रू कर लेना, ठीक है ना, एकदम सिंपल है। एंट्री इनवर्ड ग्रांटेड है सेवेंथ फेब को, गुड्स क्लियर्ड था चेन्नई पोर्ट से फॉर वेयरहाउसिंग एट फरवरी को, बिल ऑफ एंट्री फर्स्ट फेब को प्रेजेंट हुआ, एसेसेबल वैल्यू आपको दिया है। अल्टीमेटली पूछ-, पूछा क्या है, ड्यूटी पूछा है while removing the goods from, uh, Chennai warehouse. बहुत ईजी है, आपको कस्टम, uh, ड्यूटी निकालना है, आपको एक्सचेंज रेट दिया और बीसीडी रेट दिया। तो गाइज अपने को पता है वेयरहाउसिंग के केस में सबसे पहले सिंपल है, एक्सचेंज रेट कब का निकलेगा सर? सिंपल एक्सचेंज रेट आपको जिस दिन आपने बिल ऑफ एंट्री फाइल किया उस दिन का आपको एक्सचेंज रेट निकालना है। और सर आपको, uh, relevant date for purpose of calculating BCD का रेट कब होगा, जिस दिन बिल ऑफ एंट्री फाइल के entry inward whichever is later, तो which ever is later क्या है ट्वेल्व परसेंट है, ध्यान है, ठीक है। तो टेन थाउजेंड के ऊपर अपन क्या करेंगे, सबसे पहले अपन को कन्वर्ट करना है, ठीक है, कन्वर्ट क्या करना है, फिफ्टी फाइव के हिसाब से अपने कन्वर्ट कर लिए, ओके। तो ये कन्वर्ट करने के बाद अपने को एसेसेबल वैल्यू आ गया। बीसीडी कितना है बारह परसेंट। अब इसमें याद रखिएगा आपको टेन परसेंट सरचार्ज भी ऐड करना है और फाइनली आपको ट्वेल्व परसेंट आईजीएसटी भी लगाना है, लगा देंगे टोटल करके आईजीएसटी लगा दीजिएगा, ठीक है। ये बिल्कुल आपके इंस्टीट्यूट के मैट का क्वेश्चन से मिलता जुलता है, प्लीज एक बार घर पे ट्राई कर लीजिएगा। वेसल भीष्म, ये भी इंस्टीट्यूट का मैट का क्वेश्चन है। Sailing from US to Australia, US से ऑस्ट्रेलिया जा रहा है इंडिया के through, carry various types of products namely A B C D, चार प्रोडक्ट अपने पास कैरी कर रहा है, वो डायरेक्टली फॉरेन टू फॉरेन जा रहा है इंडिया के through. A and B are destined to Mumbai port, A और बी सीधा मुंबई पोर्ट जा रहा है। On account of submission of bill of transshipment, product A is basically transshipped to Chennai port as ultimate destination in India. Very important, मतलब मुंबई को आया, मुंबई से ट्रांसशिफ्ट होके वो चेन्नई गया, ठीक है। एंड प्रोडक्ट बी जो है वो ट्रांसशिफ्ट हो गया श्रीलंका में, मुंबई आया, मुंबई से श्रीलंका चला गया। अब आपको पूछ रहा है इंपोर्टेड गुड्स बताओ, ट्रांसशिपमेंट गुड्स बताओ, ट्रांजिट गुड्स बताओ। एकदम ईजी है सर, जो अल्टीमेटली चेन्नई गया है तो चेन्नई वाला जो गुड्स है वो आपका इंपोर्टेड गुड्स माना जाएगा, ठीक है, जो ट्रांसशिप्ट होके श्रीलंका गया है तो श्रीलंका वाला जो गुड्स है वो ट्रांसशिपमेंट गुड्स माना जाएगा, और अल्टीमेटली बाद बाकी गुड्स बैठे बैठे चला गया ऑस्ट्रेलिया, तो वो सी एंड डी जो है वो माना जाएगा ट्रांजिट गुड्स। अब खाली ये लिखना नहीं है, आपको प्रॉपर जो है एक्सप्लेन करना पड़ेगा दोस्त, ठीक है ना, आपको प्रॉपर यहाँ पे एक्सप्लेन करना पड़ेगा, ये चीज ध्यान रखिएगा। Next, Shankar wants to keep his goods at warehouse. In this regard Shankar seeks your advice on warehousing of the goods. अरे भाई इंटर लेवल का क्वेश्चन है, Kindly explain the warehousing period. क्या बोल रहे हैं आप? वेयरहाउसिंग पीरियड आपसे पूछ रहे हैं कि आप कितना साल तक वेयर-, कितना पीरियड तक आप वेयरहाउसिंग कर सकते हैं। सिंपल है ना, आपको पढ़ाया गया था एक्सपोर्ट ओरिएंटेड यूनिट है तो अनलिमिटेड टाइम है जब तक आप क्लियर नहीं कर सकते, वरना आपका नॉर्मली आपका वन ईयर का टाइम लिमिट है, याद है ना आपको। कैपिटल गुड्स में तीन साल का टाइम लिमिट है। State the time period for which different class can remain in warehouse. कितना चीज हमने सीखा था, नाइन्टी डेज तक इंटरेस्ट फ्री है, नाइन्टी डेज के बाद आपके ऊपर इंटरेस्ट लगेगा, सब कुछ आपको यहाँ पर समझा देना है, ठीक है ना सर। ये हो गया सर, ये आपको मैंने कितना बार समझाया है, रोड टैप स्कीम से क्वेश्चन आएगा और यही से क्वेश्चन आया। सेक्टर्स जो कि एलिजिबल है रोड टैप स्कीम के लिए, यहाँ से आपके एग्जाम में भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है। डीएफआई एक्सपेक्टेड नहीं था बट आ गया, एक बार आप कर लीजिएगा, ठीक है ना सर। देखो नेक्स्ट आपका custom duty payable under custom tariff act including safeguard duty. Safeguard duty आपका थर्टी परसेंट है under section eight B of the act. आपसे क्या पूछा है, आपको कस्टम ड्यूटी पेबल पूछा है, तो एसेसेबल वैल्यू थर्टी लाख का है। Share of import of such chemical from the developing country five percent का। तो गाइज आपको याद होगा अगर थ्री परसेंट से कम होगा तो सेफगार्ड ड्यूटी का एग्जेम्पशन है, वरना इस केस में तो सेफगार्ड ड्यूटी का कोई एग्जेम्पशन नहीं है दोस्त फॉर the particular SSC, ठीक है। बेसिक कस्टम ड्यूटी रेट क्या है, टेन परसेंट, आईजीएसटी ट्वेल्व परसेंट है। तो सिंपल है, आपको एसेसेबल वैल्यू पे सेफगार्ड ड्यूटी निकाल देना है, फिर आप बीसीडी के ऊपर आप एसडब्ल्यूएस ऐड करके, अ, बीसीडी ऐड कर देंगे, और फाइनली जब आईजीएसटी ऐड करेंगे ना, प्लीज आईजीएसटी ऐड करते समय क्या करना है, एसेसेबल वैल्यू प्लस आपका safeguard duty plus, uh, BCD plus SWS, ये जो वैल्यू आएगा इस पे आपको क्या लगाना है, आईजीएसटी। याद रखिएगा आईजीएसटी कंपोनेंट जो है वो आपको सेफगार्ड ड्यूटी पे भी देना पड़ेगा, ठीक है ना। तो ये चीज है, तो बीसीडी एसेसेबल वैल्यू पे निकल जाएगा, सेफगार्ड ड्यूटी एसेसेबल वैल्यू पे निकल जाएगा। इस तरह से आप अपना कैलकुलेशन कर लीजिएगा सर। एसईआईएस का क्वेश्चन डायरेक्ट इंस्टीट्यूट के मटेरियल से आया, खाली नाम चेंज कर दिया, जस्ट आपसे पूछा है whether benefit of SEIS can be availed और नॉट, खाली आपको ये पूछा है। तो इंडिविजुअल में हमें पता है कि प्रीसीडिंग फाइनेंशियल ईयर में लिमिट कितना है, डॉलर दस हजार, और अदर देन इंडिविजुअल फर्म के लिए लिमिट कितना है, पंद्रह हजार, याद होगा। अगर वो नेट फॉरेन एक्सचेंज अर्निंग्स हम चेक करते हैं, net foreign exchange earning by Madan a service provider in the preceding financial year is nine thousand one hundred, तो यहाँ पे आपको एसईआईएस का बेनिफिट जो है वो नहीं मिलेगा। एबीसी एंड कंपनी एक पार्टनरशिप फर्म है, सप्लायर ऑफ टैक्सेबल सर्विसेज, एक पार्टनरशिप फर्म अगर पिछले साल एटीन थाउजेंड फाइव हंड्रेड का अर्निंग्स किया है तो येस उसको एसईआईएस का बेनिफिट मिल जाएगा। तरुण एक इंडिविजुअल सर्विस प्रोवाइडर है, अर्न कर रहा है NF, uh, net foreign exchange seventeen thousand dollar in the preceding year, लेकिन इसमें से eight thousand has been paid to Tarun through credit card. तो क्रेडिट कार्ड के थ्रू जो पेमेंट होगा that will also be counted for the purpose of net foreign exchange and hence since it exceeds ten thousand, Yes, in this situation also he will be eligible to get benefit of SEIS। ठीक है दोस्त, तो ये था सर, आपने तो 90% से भी ज्यादा का क्वेश्चंस पूरा पूरा सॉल्व करवा दिया दोस्त। ये मेरे लिए एकदम बेयर, मैंने एक बार ग्लांस थ्रू किया और बस आप लोग के पास आ गया। फिर एक बार जाके मैं एक बार चेक कर लूंगा सब चीज़ ठीक है ना, और एक बार इंस्टीट्यूट का सजेस्टेड आंसर आ जाता है, उसके बाद आप लोग भी एक बार वेरीफाई कर लेना। कल बेटा आप लोग आईडीटी का पेपर है न्यू सिलेबस 2022 के हिसाब से। I am very sure कि अब आप लोग कॉन्फिडेंट हो गए होंगे कि सर अगर ओल्ड सिलेबस में पेपर कंट्रोलेबल है तो why not new syllabus. New syllabus में भी आपका पेपर बेटा बिल्कुल कंट्रोलेबल होगा। आपको बस अपने पे कॉन्फिडेंस रखना है और प्लीज फुल फोकस होके फुल कॉन्फिडेंस देके आपको एग्जामिनेशन दे के आना है। कहीं पे भी लैकुना अगर आपको याद लग रहा है कि मुझे याद नहीं आ रहा है प्रोविजन, तो तुरंत टाइम वेस्ट मत करना। मैंने बताया पहला एक घंटे में आपको अपना बेस्ट जो आपको एकदम याद आ रहा है, एकदम फटाफट कटाकट जो आपको याद आ रहा है फटाफट उसको आप सॉल्व कर लीजिएगा और स्पेस छोड़ दीजिएगा जो याद नहीं आ रहा है। बस भागते रहना है, सोचना नहीं है, रुकना नहीं है, भागते रहना है, सोचना नहीं है, रुकना नहीं है, ये चीज आपको याद रखना चाहिए। ठीक है, थैंक यू सो मच, ज्यादा टाइम नहीं लूंगा। Wish you all the best for examinations. I hope that you will come out with flying colours. Marks का टेंशन नहीं, आप अपने हंड्रेड, आपने अपना हंड्रेड परसेंट बेस्ट दिया है, दैट इज मोर इंपॉर्टेंट। आपने अपना हंड्रेड परसेंट बेस्ट दिया, इससे बेटर कुछ नहीं हो सकता। ठीक है, बस कल अच्छे से एग्जाम देके और डिस्कस मत करना। अगर आपको समय मिले तो इस वीडियो में कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर कर देना कि आपका पेपर कैसा गया। That's it, thank you so much, take care, God bless you.